हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12वीं हिंदी के लिए बहुत महत्वपूर्ण कवि परिचय और लेखक परिचय देखने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपकी हाफ ईयरली यानी ardhvaarshik pariksha के लिए। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से कवि परिचय आपको आ सकते हैं, इसके अलावा कौन कौन से जो लेखक परिचय वो भी आपको बनने वाले हैं। ठीक है, इसके यहाँ पर मैं आपको आंसर भी बताऊंगी, जैसे कवि परिचय में कौन कौन से हैं, उनकी रचनाएं वगैरह सब कुछ। चलिए देख लेते हैं। वीडियो देखने से पहले सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपके साथ में जितने भी विद्यार्थी पढ़ते हो उन सभी की हेल्प हो सके। और साथ ही साथ में यहाँ पर हम सबसे पहले जो important question है वो पिछला वीडियो वो भी देख लीजिए, जिससे आपको बहुत सारी हेल्प मिल जाए। तो कवि परिचय में सबसे पहला है यहाँ पर हरिवंश राय बच्चन जी का बहुत महत्वपूर्ण कवि परिचय जो हर साल आता है और मैक्सिमम चांसेस आपको इस साल भी आएगा। ठीक है, तो हरिवंश राय बच्चन, कुंवर नारायण और इसके अलावा यहाँ पर आपको रघुवीर सहाय का भी बनता है, क्योंकि कैमरे में बंद अपाहिज जो है उनकी प्रमुख रचनाएं में से है। तो जो रघुवीर सहाय है उनका भी आपको याद करना है। तो इसमें सर्वाधिक आपको महत्वपूर्ण हरिवंश राय बच्चन जी का है, जिनका हमेशा पूछा जाता है। तो आप इतने सारे याद नहीं रखते तो सबकी दो दो रचना याद करके चले जाइए, इससे आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि कोई भी यदि पूछ ले आपको कवि परिचय में तो आपको उनकी यदि रचना याद है तो आपको बहुत से दो नंबर तो यहीं से मिल जाएंगे रचनाओं पे। इसके अलावा एक एक में इनकी यहाँ पर आप जो काव्यगत विशेषता है वो बता देंगे और थोड़ा सा साहित्य में स्थान, ठीक है, उनको कौन से सम्मान वगैरह पुरस्कार प्राप्त हुए वो, तो ये आ जाएगा। तो सबसे पहले कवि परिचय हरिवंश राय बच्चन और रघुवीर सहाय का महत्वपूर्ण है, तो ये दोनों हम देखेंगे। इसके अलावा कुंवर नारायण का महत्वपूर्ण एक एक बार में इनको आप देख सकते हो जल्दी से, जिससे आपको याद हो जाए। ठीक है, सबसे पहले रचनाएं ध्यान दे दीजिए। इनकी रचनाएं कुंवर नारायण की चक्रव्यूह और मेरे साक्षात्कार इनकी रचना है। ठीक है, दो प्रमुख रचनाएं जो कुंवर नारायण की आती है। इनके द्वारा जो रचित पाठ है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको भी आपको तैयार करना। ठीक है, कविता के बहाने बात सीधी थी पर वो आपको देखना है। इसके अलावा जो उषा पाठ है शमशेर बहादुर सिंह उसके द्वारा उनके द्वारा रचित है, और कैमरे में बंद अपाहिज जो है वो रघुवीर सहाय, उनका भी देखेंगे हम। तो शमशेर बहादुर सिंह है, इनकी जो कुछ रचना है जैसे कुछ कविता है, बहुत अच्छी रचना है ये। इसके अलावा इन्हीं में यदि आपको याद नहीं आएंगी कोई रचना है तो कुछ और कविता है, कुछ के बाद में और जोड़ दीजिएगा दूसरी रचना है उनकी। ठीक है, तो कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने ये रचना बताई है, और बात बोलेगी ये दूसरी रचना इनकी। यदि शमशेर बहादुर सिंह का आता है तो आप ये तैयार कर सकते हो। ये बात होगी कोई परिचय की, इनमें आप इन सभी की दो दो रचना भी कर लोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में मिल जाएंगी। ठीक है, फिर बाकी चीज़ें तो कवियों में सेम होती है, वो बहुत सेम रसों का प्रयोग करते हैं या कई बार साहित्यिक विशेषता में उनका मानवीकरण अलंकार वगैरह एक जैसा होता है। अब लेखक परिचय की बात करती है, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट महादेवी वर्मा जी का जो हर साल आता है और फणीश्वर नाथ रेणु, ये दो है जिनका आप नहीं छोड़ सकते। सबसे इंपॉर्टेंट फणीश्वर नाथ रेणु और महादेवी वर्मा जी का है। ठीक है, बोर्ड परीक्षाओं के लिए भी दोनों महत्वपूर्ण होंगे, एक तो महादेवी वर्मा जी का और एक फणीश्वर नाथ रेणु का, दोनों के इंपॉर्टेंट है। इनकी रचनाएं देख लेते हैं सबसे पहले, इसलिए यहाँ पर इनकी रचनाएं लिखी गई ताकि कोई भी यदि आपको बनता है तो वो जल्दी से याद हो जाए। तो महादेवी वर्मा की सबसे प्रमुख है नीरजा, जो त्रैमासिक परीक्षा में भी आपको पूछी गई है। उसके अलावा है रश्मि, और एक सबसे प्रमुख है स्मृति के चलचित्र, इनका संस्मरण है अतीत के चलचित्र, तो ये महादेवी वर्मा जी का है, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको जो गद्य आधारित प्रश्नोत्तर है उसमें भी मिलेगा, इसलिए अतीत के चलचित्र यहाँ पर नोट किया गया है।
जैनेन्द्र कुमार जिनके द्वारा बादर दर्शन लिखा गया है, नीलम देश की राजकन्या इनका बहुत महत्वपूर्ण है रचना, और परख ये इनका एक उपन्यास है, ठीक है। परख, सुनीता, त्यागपत्र, ऐसे और भी रचना है इनकी, वो इसमें है, ठीक है। चलिए अब Phanishwar Nath Renu very very important है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है, जो मैला आंचल है आंचलिक उपन्यास किसके द्वारा रचित है, या फिर इसमें जो मैला आंचल है क्या है, एक उपन्यास, संस्मरण, रेखा चित्र है, ऐसा करके पूछा जाता है। इसलिए मैला आंचल को जरूर नोट करें, इसको याद रखें, इसको याद रखना ना भूलें। मैला आंचल किसकी रचना है, फणीश्वर नाथ रेणु की। इनका भी देखेंगे हम लेखक परिचय। और दूसरी रचना है इनकी अग्निखोर, ठीक है, अग्निखोर आपको याद रखना है। चलिए इसमें अब इनके सभी के हम देख लेते हैं फटाफट से। हरिवंश राय बच्चन जी का आप बहुत डिटेलिंग में समझना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगी, वहां से जाकर आप कवि परिचय देख सकते हो हरिवंश राय बच्चन का। इनकी जन्म मृत्यु आपको देख लेना, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हालांकि इनकी रचना पे ध्यान देते हैं हम। इनकी प्रमुख रचना आपको मैंने अभी बता दी, मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश और क्या भूलूं क्या याद करूँ, बहुत महत्वपूर्ण आत्मकथा इनकी। जो आत्मकथा पूछी जाती है तो याद रखना। इनकी एकमात्र डायरी वो है प्रवासी की डायरी, ये भी क्वेश्चन बना था पिछले बार। एकमात्र डायरी हरिवंश राय बच्चन की वो है प्रवासी की डायरी, ठीक है, याद रखना। कुछ रचना में केवल दो रचना याद रखें, इतनी सारी नहीं। काव्यगत विशेषता में बहुत महत्वपूर्ण रखती है क्योंकि बच्चन हालावाद के श्रेष्ठ कवियों में से एक है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, हालावाद के श्रेष्ठ कवियों में से एक कौन है, तो वो हरिवंश राय बच्चन। इसको डिटेलिंग में समझना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हम इसको जल्दी जल्दी में समझ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद है इनकी भाषा शैली, तो ये इसमें आ जाएगा। चलिए आगे और देख लेते हैं जो आगे कवियों की है, उनमें है कुंवर नारायण। उनका जन्म 1927 में और 2017 में इनकी मृत्यु हुई। इनको कुछ प्रसिद्ध पुरस्कार प्राप्त है, जैसे क से आप याद रख सकते हो, ठीक है, क से यहाँ पर थे तो कुंवर नारायण जी की रचना है कबीर सम्मान इन्हें प्राप्त हुआ है। तो ये आपके जो है साहित्य में स्थान आप लिखते हो तो उसमें आ जाएगा, ठीक है। इनके बहुत सारे पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, इन्हें बहुत सारे पुरस्कार से नवाजा गया। इनकी रचना मैंने आपको बताई है अभी, जैसे कुछ प्रमुख रचनाएं में मेरे साक्षात्कार है इनकी, और आपको आपकी बुक में भी मिल जाएंगी जो कुछ कविताएं मैंने बताई वो, ठीक है, वो आ जाएगी। काव्यगत विशेषता लिख सकते हो, वर्तमान में काव्यगत विशेषता या साहित्यिक विशेषता ही पूछी जाती है, ठीक है, और ये उनकी भाषा शैली हो जाएगी। चलिए अगले कवि हम देख लेते हैं जो कि है रघुवीर सहाय जी। इनमें इनकी प्रमुख जो है वैसे ही हिंदी कविता के बहुत संवेदनशील कवि मान जाते हैं, जो मुख्य टॉपिक होता है उसको ये लेकर बनाते हैं। तो इनमें इनकी प्रमुख रचनाएं भी मैंने आपको बता दी है। जैसे यहाँ पर इनकी प्रमुख रचना में आप देख सकते हो, सबसे महत्वपूर्ण है सीढ़ियों पर धूप में, एक बहुत बढ़िया अच्छी रचना है इनकी, ये नोट कर लीजिए क्योंकि यदि आपको पूछा जाता है रघुवीर सहाय का तो एक रचना हो गई सीढ़ियों पर धूप में। दूसरी रचना यहाँ पर आत्महत्या के विरुद्ध, ठीक है, दो रचनाएं हो गई, या फिर हंसो हंसो जल्दी हंसो इनकी फेमस रचना है, ठीक है, और तीन तो हो गई। इसमें अलावा इसके और आप इनकी कविताएं देख सकते हैं, अखबार हो गई, संसद हो गई, बस, और इन मतलब अलग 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 इन पे जो इन्हें भाषा उसमें लिखी, तो दो रचना आपको याद हो जाएगी। एक तो हो गई सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, ये बहुत अच्छी इनकी प्रमुख रचना है, ठीक है, तीन से चार रचना हो गई।
इनकी भाषा कैसी है? तो ये भाषा इनकी काव्य शैली, ये सब कुछ सीधी सरल है इनकी भाषा। ये लगभग सभी में कॉमन लिख सकते हो आप ये लाइन। उन्होंने काव्य में सीधी सरल सदी हुई भाषा का प्रयोग किया है और कुछ यहाँ पर उन्होंने जैसे शैली बात करें तो उन्होंने बहुत अच्छी शैली यूज़ की। अब सबसे महत्वपूर्ण हमारा लेखक परिचय स्टार्ट हो रहा है वो है महादेवी वर्मा जी और फणीश्वर नाथ रेणु। ये दो के तो आपको आएंगे ही आएंगे, ठीक है, अथवा में आ सकता है इनका। महादेवी वर्मा जी बहुत महत्वपूर्ण इसलिए भी है, बहुत प्रसिद्ध लेखिका है और बहुत अच्छे से इन्होंने हर चीज़ों को वर्णन किया है। इन्हें जो है बहुत सारे साहित्य अकादमी वगैरह बहुत सारे पुरस्कार, भारत भारती ज्ञानपीठ पुरस्कार, पद्म भूषण, ये बहुत सारे पुरस्कारों से नवाजी जा चुकी है, ठीक है। इनकी प्रमुख रचनाएं में मैंने आपको बताया नीरजा है, रश्मि है, दीपशिखा है, अतीत के चलचित्र इनका बहुत प्रसिद्ध संस्मरण है जो आपको गद्य में खंड में भी मिलेगा। साहित्यिक विशेषता इनको थोड़ा विशेष ध्यान दीजिए क्योंकि ये बोर्ड परीक्षा में भी बन सकता है, ठीक है। इनकी भाषा शैली कैसी है? इनकी भाषा शैली में हमेशा आपको भावनात्मक, संस्मरणात्मक, समीक्षात्मक, इतिवृत्तात्मक, ये सब कुछ शैली का पूरा दृष्टिगोचर रूप मिलेगा। जैसे भक्तिन पाठ में कितनी मार्मिक ढंग से उन्होंने भक्तिन की आ, सारी लाइफ का वर्णन किया, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं फणीश्वर नाथ रेणु, ठीक है, महत्वपूर्ण है भी। इनके प्रमुख जीवन परिचय में सबसे पहले हम इनका जो जन्म है इनका चार मार्च उन्नीस सौ इक्कीस को और मृत्यु ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर को हुआ, ठीक है। प्रमुख रचनाएं में उपन्यास मैंने आपको बताया मैला आंचल क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है, तैयारी करें। अग्निखोर भी कहानी संग्रह है और भी आपको इनमें से कोई याद हो रहा हो, रिपोतार जैसे नेपाली क्रांति कथा, तो वो याद कर लीजिए। दो तो याद रखना ही है, सभी में आता है, ठीक है। इसके बाद इनकी कुछ भाषा शैली देख लेते हैं। इन्होंने अपनी भाषा शैली में अंग्रेजी, अरबी, फारसी इन शब्दों का प्रयोग करा, विशिष्ट जो है सारे इसमें, ठीक है। साहित्य में स्थान इनका पूछा जाता है तो ये आप लिख सकते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। फणीश्वर नाथ रेणु हमेशा पूछा जाता है, इसलिए इसको अच्छे से याद करें। साहित्यिक विशेषता यदि पूछा जाए तो आप इनको लिख सकते हैं। इनका अच्छा आंचलिक उपन्यास जो है मैला आंचल बहुत प्रसिद्ध हुआ। ये पूछा जाता है कौन से सन में, तो यहाँ पर मैं पॉइंट नोट करा देती हूँ उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है, मैला आंचल आंचलिक उपन्यासों में प्रकाशित हुआ। तो इनमें से यदि कोई भी कोई परिचय, लेखक परिचय आपको बनता है तो यहाँ पर मैंने आपको रचनाएं बता दी। अब आपको पूरे के पूरे बन जाएंगे, इनमें से कोई भी यदि बने तो आपके लिए सारे अब रेडी हो जाएंगे, ठीक है। पहले से मैंने आपको सारी चीज़ें इसमें बता दी है। तो मिलते हैं नए वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपके साथ में जितने विद्यार्थी पढ़ते हैं उन सभी को हेल्प मिल सके। Thanks for watching.